नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ नेहा वालिया और स्वागत है आप सभी का हमारे खास शो में UP में दे दना दन। जी हां, योगी के UP यानी उत्तर प्रदेश में अपराध को रोकने के लिए UP Police फुल फॉर्म में आ चुकी है, या यूँ कहें कि UP में अब अपराधियों की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। उत्तर प्रदेश में बढ़ रहे अपराध पर नकेल कसने के लिए ताबड़तोड़ मुठभेड़ जो मुठभेड़ है उनका सिलसिला जारी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की UP Police एक बार फिर मिशन क्लीन मोड में आ चुकी है। उत्तर प्रदेश में बीते 48 घंटे में Police और बदमाशों के बीच 16 मुठभेड़ें हुई हैं, जिसमें 24 दुर्दांत अपराधियों को धर दबोचा गया है। तो कह सकते हैं कि जो UP Police है वो बदमाशों को अब ढेर करने में लगी हुई है। एनकाउंटर का दौर जो है वो लगातार जारी है। तो कह सकते हैं कि एक अलग दिशा निर्देश शायद UP Police को दिए गए होंगे। योगी आदित्यनाथ की जो Police है वो अब सतर्क हो चुकी है। Police प्रशासन की ओर से अपराधियों पर आए दिन अब नकेल कसी जा रही है। आपको बता दें कि 48 घंटों में 16 एनकाउंटर किए गए हैं और दो दिन में 24 अपराधियों को ढेर कर दिया गया है। वहीं मुठभेड़ों का जो सिलसिला है लगातार जारी है और इस दौरान कई Police वाले भी घायल हुए हैं। तो उत्तर प्रदेश में बीते 48 घंटों में Police और बदमाशों के बीच 16 मुठभेड़ें हुई हैं, जिसमें कि 24 दुर्दांत अपराधियों को धर दबोचा गया है। देखिए इस रिपोर्ट में।
सहारनपुर, कन्नौज, मथुरा या फिर शामली, आजकल UP का शायद ही ऐसा कोई जिला होगा जहाँ पर Police की गोली से घायल बदमाश कराते ना दिख रहे हो। मुस्तैदी से बदमाशों को खोजती UP Police मौका पाते ही एनकाउंटर करके बदमाशों को लहूलुहान कर अपनी कारस्तानियों के लिए अफसोस करने पर मजबूर करने पर तुली है। UP के सीएम योगी आदित्यनाथ ने ऐसा क्या कह दिया जो दो दिनों में UP Police ने ताबड़तोड़ 18 एनकाउंटर करके बदमाशों के होश फाख्ता कर रखे हैं। इन दो दिनों में Police ने कई अपराधियों को धर दबोचा है। ज्यादातर अपराधियों के सिर पर इनाम थे, मगर फिर भी वो खुलेआम घूमते हुए वारदातों को अंजाम देते थे। कन्नौज में ही बैटरियों से भरा ट्रक लूट कर भाग रहे बदमाशों को जब Police ने रोकने की कोशिश की तो उन्होंने Police पर ही फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में Police ने फायरिंग की तो अकील नाम का इनामी बदमाश Police के हत्थे चढ़ गया। मुठभेड़ में Police के तीन जवानों समेत एक इंस्पेक्टर भी घायल हुए, जिनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। बैटरी से भरा ट्रक बरामद किया जा चुका है, साथ ही एक तीन दशमलव दो की पिस्टल भी मिली है।
शामली में तो Police को और भी बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। एक व्यापारी से करोड़ों की रंगदारी मांगने वाले पचास हजार के इनामी बदमाश अकबर को Police ने ढेर कर डाला। अकबर पर दो दर्जन से ज्यादा लूट, हत्या और रंगदारी के मामले दर्ज थे। हालाँकि एक अपराधी एनकाउंटर के दौरान भागने में कामयाब हो गया। इस मुठभेड़ में भी दो पुलिसकर्मी घायल हो गए, जिनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। मथुरा में वृंदावन कोतवाली इलाके में भी Police और बदमाशों में आमना सामना हो गया, जहां बारह हजार का इनामी बदमाश योगेंद्र घायल होकर कब्जे में आया। ये अपराधी कब्जे में तो आया जरूर, मगर एक और Police वाला घायल हो गया। हाल ही में मथुरा Police ने इस तीसरी मुठभेड़ को अंजाम दिया है। सहारनपुर में भी दस हजार के कुख्यात इनामी बदमाश को Police ने धर दबोचा है। यहाँ पर भी एक दरोगा को गोली लगी और वो घायल हो गया। साफ तौर पर देखा जा सकता है कि UP Police इन दिनों फुल एक्शन मोड में काम कर रही है, जिसका लक्ष्य है सिर्फ एक, UP से जुर्म और गुनाहगारों का खात्मा। स्पेशल डेस्क, Khabrain Abhi Tak.
तो UP के पूर्व डीजीपी विक्रम सिंह फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Khabrain Abhi Tak में।
धन्यवाद, नमस्कार।
तो सर, क्या कह सकते हैं कि UP police full action mode में नजर आ रही है, बदमाशों की उल्टी गिनती जो है वो शुरू हो चुकी है।
बेशक <clears throat> बहुत दिनों बाद UP Police आक्रामक मोड में आई है, प्रो एक्टिव हो गई है, क्योंकि जमाने से उनके हथियारों में जंग लग गया था, सालाना फायरिंग बंद हो गई थी, आपराधिक अभिसूचना संकलन बंद हो गया था और ये संतोष का विषय है कि अब UP Police एनकाउंटर मोड में आ गई है और दौड़ा के रगेद करके।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत लोगों के मन में भ्रम है ये फर्जी मुठभेड़ हो रही है, जबकि वास्तविकता ये है कि धारा छियानवे से 106 तक आईपीसी में ये अधिकार आपको, हमको, UP Police को, सभी को है।
जी। हम्म।
आत्मरक्षा में अपने उस परिमाण में बल प्रयोग करें जिससे कि हम अपनी या किसी दूसरे की संपत्ति या जान माल की सुरक्षा कर सकते हैं।
जी।
दूसरा प्रमाण इनकी सत्यता का यह है कि 200 के करीब पुलिसकर्मी घायल हैं और दो पुलिसकर्मी शहीद हुए हैं।
जी।
बड़ी संख्या में बदमाश घायल हैं। अगर ये फर्जी मुठभेड़े होती तो एक भी घायल न होता, सब भगवान को प्यारे हो गए होते। लेकिन ये UP Police की सत्यनिष्ठा है कि जो घायल था उसका इलाज कराया और जो मर गया उसका अंतिम संस्कार कराया।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन ये मोड चालू रहना चाहिए और प्रो एक्टिव मोड के लिए Police बनी ही इसीलिए है कि आक्रामक होके बदमाशों को रगेद करके उनकी कमर तोड़े।
हम्म। बिल्कुल, क्या कह सकते हैं कि सीएम योगी आदित्यनाथ जो है उनकी ओर से Police प्रशासन को कोई स्पेशल दिशा निर्देश दिए गए हैं, जिसके बाद Police प्रशासन इतना एक्टिव हो गया है, इतना सतर्क हो गया है?
बिना मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति के और योगी जी के स्पष्ट निर्देश के के बिना ये संभव ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
नेतृत्व पहले भी था, लेकिन योगी जी के नेतृत्व में वो दृढ़ता और वो कठोरता और वो बिल्कुल बिना किसी संशय के, असंशय के जो उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिए हैं, उसका अनुपालन UP Police ने किया है।
जी, लेकिन सर क्या लगता है कि Police ने अपनी कार्रवाई में देर कर दी है, क्योंकि जिस तरीके से आपराधिक घटनाएं या वारदातें लगातार होती आ रही थी, लेकिन अब अलर्ट नजर आ रही है Police, क्या राजनीतिक हस्तक्षेप की यहां पर कोई जरूरत थी?
में जरूरत यूं थी क्योंकि आपने ये देखा कोई मरीज अगर आईसीयू में दाखिल है, उसको मैराथन दौड़ाने से पहले कम से कम छह महीना तो आपको लगेगा उसको अपने पैर पे खड़ा करने में।
जी।
UP Police कदाचित उसी स्टेज में थी जैसे आईसीयू में एक मरीज की ला के खड़ा करने में छह महीने सात महीने लगे, लेकिन अब UP Police को यह आत्मविश्वास हो गया है कि योगी जी के निर्देश पर और जो उसकी एक गरिमा रही है और जो उसका एक पूर्व इतिहास रहा है उसके अनुरूप यश और शौर्य की गाथा दोबारा कहे।
हम्म। हम्म। लेकिन जितनी एक्टिव Police अब नजर आ रही है, क्या ऐसे ही अब आगे चलता रहेगा?
क्यों नहीं, अगर पहले थी और आज है तो आगे भी रहेगी। और उसको हतोत्साहित करने के बहुत लोग प्रयास कर रहे हैं, बहुत लोग बदमाशों का साथ दे रहे हैं, बहुत लोग ये कह रहे हैं कि फर्जी, अरे फर्जी मुठभेड़ है तो आप अपराध लिखा दीजिए ना।
जी।
अगर फर्जी समझते हैं तो Police के खिलाफ, मेरे खिलाफ खुद भी तीन बार तीन सौ दो चले हैं, लेकिन हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, अगर सही है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है।
जी। हम्म।
ये आपका धर्म है, उत्तरदायित्व है, जनता को सुरक्षित करना।
बिल्कुल सर, उत्तरदायित्व भी है, धर्म भी है, जिस तरीके से आपने बताया। लेकिन पिछले कुछ दिनों की बात करें तो UP में अपराध जो है वो अपने चरम पर है। आए दिन कोई ना कोई घटना हो रही है, आए दिन कोई ना कोई लूटपाट हो रही है, सरेआम वारदातों को अंजाम दिया जा रहा है। इनामी बदमाश भी हैं जिन्हें ढेर किया गया है, लेकिन वो सरेआम इस तरीके की वारदातों को अंजाम देते आए हैं।
निसंदेह देखिए, अपराध का उन्मूलन नहीं होता, लेकिन अगर आप Police आक्रामक होती है, मुठभेड़ शुरू होती है, मान के चलिए पंद्रह दिन के अंदर अपराध आधे हो जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म। चले, तो हम मान सकते हैं कि जिस तरीके से अब Police आक्रामक मोड में नजर आ रही है, जिस तरीके से अब अपराधों पर रोक लगाने की उन्होंने ठान ली है, इस तरीके से ही आगे कार्रवाई की जाएगी।
जरूर, इसमें कोई संशय किसी को नहीं होना चाहिए कि इसमें अपराधों पर रोकथाम, अपराधियों पर नियंत्रण और उच्च कोटि की आपराधिक अभिसूचना प्राप्त हो, जिससे कि आगे भी एनकाउंटर होते रहें, उनके विरुद्ध एक युद्ध स्तर पर कार्रवाई संभव हो।
जी। और जिस तरीके से एनकाउंटर जो किए हैं Police प्रशासन ने, कुछ इनामी बदमाश भी उसमें बताए जा रहे हैं जिन पर इनामी राशि थी, उनका भी एनकाउंटर Police ने किया है।
जी हाँ, इनामी बदमाश का मारा जाना बड़ा संतोष का विषय होता है।
बिल्कुल।
और अभी भी आपराधिक अधिसूचना से मेरा अभिप्राय यह है कि जो चोटी के बदमाश हैं, क्रियाशील बदमाश हैं, उन पे पुरस्कार की घोषणा करें, बिना इस बात का भेदभाव कि उनको कभी कदाचित राजनीतिक संरक्षण मिल रहा है या मिलेगा या मिलता था।
जी। जी। हम्म।
इसके बिल्कुल अगर उनके ऊपर तीन से अधिक अपराध हैं, उन पे पुरस्कार की घोषणा हो जानी चाहिए और उनके पीछे Police वो कार्रवाई करे जो कि अपेक्षित है।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर, हर किसी को Police से उम्मीद है, प्रशासन से उम्मीद है, लेकिन इस तरीके की जो कार्रवाई Police प्रशासन की ओर से की जा रही है काफी सराहनीय है और हर कोई यही उम्मीद करेगा जिस तरीके से आक्रामक मोड में अब Police प्रशासन नजर आ रहा है UP में, इसी तरीके से वो आगे भी अलर्ट रहे, सतर्क रहे। बहुत बहुत शुक्रिया सर Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए।
तो UP में जिस तरीके से Police आक्रामक मोड में नजर आ रही है, आए दिन दो दिनों की अगर हम बात करें तो पिछले दो दिनों में चौबीस चौबीस अपराधियों को पकड़ लिया गया है, एनकाउंटर किए जा रहे हैं और इनमें कुछ इनामी अपराधी भी शामिल है जिनका एनकाउंटर किया गया है, जो सरेआम वारदातों को अंजाम दिया करते थे। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की UP Police एक बार फिर मिशन क्लीन मोड में आ चुकी है और उत्तर प्रदेश में बीते 48 घंटों में Police और बदमाशों के बीच 16 मुठभेड़ें हुई हैं, जिसमें 24 अपराधियों को धर दबोचा गया है। अब आपको वो कुछ तस्वीरें दिखाएँगे जिसमें आप देख सकते हैं किस तरीके से सरेआम ये जो अपराधी वारदातों को अंजाम देते थे उनका एनकाउंटर UP Police ने किया है। छह तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। नोएडा की तस्वीर है आपके सामने, हापुड़ की तस्वीर है, चित्रकूट, सीतापुर, गाजियाबाद और मुजफ्फरनगर की ये तस्वीरें हैं, जहां पर आप कह सकते हैं कि जो UP में अपराध अब चरम पर था उसे देखते हुए UP Police प्रशासन जो है अब अपने आक्रामक मोड में नजर आ रहा है और आए दिन जो अपराधी हैं, जो बदमाश हैं, उनकी धरपकड़ की जा रही है, चुन चुन कर बदमाशों का एनकाउंटर किया जा रहा है। तो मिशन क्लीन मोड में UP Police नजर आ रही है। कह सकते हैं कि उल्टी गिनती अब UP में जो बदमाशों की है वो शुरू हो गई है। छह तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं जो छह अलग अलग जगहों से है जहां पर UP Police का अब ये कारनामा आपके सामने है, किस तरीके से एनकाउंटर वो कर रहे हैं और जो इनामी बदमाश हैं वो भी इस एनकाउंटर में शामिल हैं। तो अपराधियों को Police पर फायरिंग करना भी महंगा पड़ा है। कुछ पुलिसकर्मियों की अगर बात करें एनकाउंटर के दौरान तो वो भी घायल हुए हैं, लेकिन इसके साथ ही Police अब अपने आक्रामक मोड में नजर आ रही है। साथ ही साथ योगी आदित्यनाथ की ओर से कह सकते हैं कि कुछ दिशा निर्देश जो है UP Police को जरूर दिए गए होंगे, क्योंकि पिछले दिनों की अगर बात करें तो जो अपराध है वो चरम पर था, जिसके बाद UP की जो तस्वीर है वो कुछ अलग ही सामने आ रही थी। लेकिन अब UP Police प्रशासन की अगर बात की जाए तो मिशन क्लीन मोड में आ चुकी है, आक्रामक मोड में आ चुकी है और काफी सतर्क हो चुकी है, क्योंकि पिछले दो दिनों की अगर बात की जाए तो सोलह एनकाउंटर जो है कर दिए गए हैं, चौबीस अपराधियों को पकड़ा गया है, बदमाशों को चुन चुनकर जो Police है वो एनकाउंटर कर रही है, पकड़ रही है, धर दबोचा उन्हें जा रहा है। तो जुर्म के खिलाफ अब UP Police पूरी तरीके से मुस्तैद हो गई है। नोएडा से आप तस्वीर देख सकते हैं जहां पर Police का प्रकोप बदमाशों को झेलना पड़ा है। हापुड़ से आप तस्वीर देख रहे हैं और चित्रकूट की भी हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं। तो छह अलग अलग जगहों की तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से UP Police जो है पूरी तरीके से अब मुस्तैद हो चुकी है और अपराधियों की कह सकते हैं कि अब खैर नहीं है, क्योंकि आए दिन अब अपराधियों की धरपकड़ UP Police की ओर से की जा रही है और दिन दिहाड़े ये जो इनामी बदमाश हैं जो सरेआम इस तरीके की वारदातों को अंजाम देते थे, उन्हें Police एनकाउंटर में अब अपनी गोलियों का शिकार बना रही है और इसी दौरान कुछ पुलिसकर्मी भी घायल हुए हैं। लेकिन पूर्व डीजीपी की भी हमने आपको बात सुनाई है। उनका कहना है कि जिस मोड में अब नजर आ रही है UP Police, इसी तरीके से वो आगे भी अपनी कार्रवाई को अंजाम देती रहेगी और बदमाशों की अब UP में खैर नहीं होगी, क्योंकि UP की तस्वीर बदलती नजर आ रही थी। योगी आदित्यनाथ की सरकार होने के बावजूद भी जो अपराध है UP में वो चरम पर था, लेकिन उसके बाद अब दो दिनों से तस्वीर और कुछ नजर आ रही है, क्योंकि UP प्रशासन जो है अलर्ट नजर आ रहा है। तो इस पूरे मिशन को लेकर नेताओं का क्या कुछ कहना है वो सुनिए।
ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है जो मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और उसके पहले इस तरह के बयान देना, इससे ये पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी और उससे हमदर्दी रखने वाले जो लोग हैं उनको अब भारत के संविधान और लोकतंत्र में बिल्कुल यकीन नहीं है। हमारा लोकतंत्र, हमारी व्यवस्था हमारे संविधान के अनुरूप चलेगी, इनके कहने पर और इनकी मनमर्जी पर नहीं चलेगी। जब तक मामला संविधान के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, इस तरह के बयान देना ये मैं समझता हूँ गैर कानूनी है। और वैसे भी अगर किसी का किसी से मतभेद है तो इस प्रकार के बयान देके देश में भड़काऊ बातें करके कुछ लोग रोटियां सेकना चाहते हैं, जो बहुत ही शर्मनाक है और मैं इस बयान की बहुत कड़ी निंदा करता हूँ।
कि हमारा भारत महान है, हम इस देश में सभी प्रेम प्यार से रहते हैं और जो भी मुद्दे हों इलेक्शन लड़ने के, वो सरकारें, केंद्रीय सरकार हो या राज्य सरकार हो, सिद्धांतों के आधार पर इलेक्शन लड़े, काम के आधार पर इलेक्शन लड़े, धर्म के नाम पर देश को न बांटें।
तो UP में जो Police है वो अब मुस्तैद हो चुकी है और कह सकते हैं कि बदमाशों की अब UP में खैर नहीं।